हलो स्टुडेंट आपका हमारे अमेजिंग से प्लेटपॉम सोनु कंपिटिशन क्लास इस पे आपका स्वागत है आज के वीडियो में हम अपने लिमिट की एक्सराइज फर्स्ट थी उसको सोल कर रहे थे और उसका लेक्चर नमर अपना है सेकिंड और वैसे टोटल लिमिट हो गया अपना थर्ड लेक्चर यह अब देखिएगा कि आज में वही सेम प्रोसेस अपने एक्सराइज के क्यूशन करने वाले हैं चलो देखते हैं अपना 23 को नमबर का क्यूशन और यह दि आपको यहां तक को प्रोब्लम आ रही हो तो आप हमारे साथ सेर कर सकते हम आपक है कि limit की कहानी देखिएगा कि 2 परकार से जाती है एक तो RHS साइड पर जाती है न और एक क्या बोलते हैं LHS साइड पर यह जब भी दोनों होगी तब इपनी limit क्या होगी exist तो यह पूच रहा है कि limit का एक तो 1 पर पूच रहा है एक 0 पर पूच रहा है ठीक है दोनों पर निकालेंगे तो solution तो यहाँ पर क्या करेंगे solution में क्या करेंगे we find that limit at x equal to 0 यानी कि हम x equal to 0 पर limit find out करने की कोशिस करेंगे ठीक है तो यह देखिएगा कि पहले तो पहला जो पार्ट है वो यह है तो यह देखिएगा कि हमें क्या करना पड़ेगा पहले हमारे पास देखिएगा कि lhs limit निकालेंगे lhs limit of function at x equal to 0 अब देखिएगा कि lhs limit को हम क्या बोलते है lhs limit डिकती कैसी है भाई a देखिएगा कि a जहां पर point of minus आजाता है और f of x आजाता है अब यहां पर देखिएगा कि 0 कहां पे देखिए 0 किसके उपर 0 से कम की तरफ जा रहे है यानि 0 से नीचे अब 0 से आगे की तरफ तो यह है 0 से कम के लिए उपर पहले वाला function है यदि आप देखोगे number line पे तो यह अपना 0 होता है तो यहां से देखिए 0 से कम होगा तो हमको इसको ऐसे लिखेंगे और यदि 0 से greater than ह होगा तो यहां पर देखिए 0 से greater than पे तो कौन सा function है 3x plus का one function है और यहां पर देखिए कि इसके ओपर कौन सा function है less than पे x plus का three function है अब यहां पर देख लीजेगे आपके according यानि कि x minus तो x minus यह है अपना पास यह ठीक है और 0 plus पे यह है ठीक है हम इधर से आ रहे है इस 0 पे और इधर से आ रहे हैं 0 पे ठीक है अब देखिएगा कि क्या आने वाला है यहां पर 0 minus है तो यहां पर देखिएगा कि यह notation ना only हो और है कुछ भी नहीं तो यहां पर function की value देखिएगा less than के लिए आएगा अपने पास 2x plus का 3 अब यहां से क्या करेंगे अब second जो दुनिया तो हम यहां पर भी वह लगाएंगे अपनी तो यहां से क्या है कि limit h tending to 0 और यहां पर 2 0 minus h और plus 3 यह यहां पर आपको और यहां पर क्या करने वाले हैं कि limit h tending to 0 तो यहां से क्या हैगा minus 2 h plus 3 तो यहां से limit आएगी आपकी 3 आपके पास देखिएगा कि LHS limit आ चुकी है अब आपको चीए क्या RHS limit चीए ना तो अब देखिएगा कि अपनी RHS limit तो RHS limit क्या होगी? लिमिट 0 और यहां पर क्या हैगा? प्लस और f of x तो इसके उपर function की value देखिएगा कि कितनी है अपनी तो 0 plus पे तो 0 plus पे देखिएगा कि जब हम function को देखिएगा कि ग्रेटर देन है त 3 multiply x plus 1 है यह लखेंगे यहां पर यह लिखेंगे यहां पर तो यहां पर 3 x plus 1 अब एक दुनिया वाले definition यूज करते हैं वो क्या है अपने पास? as tending to 0 यहां पर लिखते है 0 plus h और यहां से function में put करा दो limit as tending to 0 अब जैसे 0 put कराया यहां पर 0 plus h बना यहां पर सही है अपनोंने 0 plus 1 करिया यहां पर 0 plus h plus का 1 और यहां से देखिएगा कि क्या आने वाला 0 into और यहां पर आएगा 1 और यह आएगा 3 यह अपने पास देखिए कि second rhs limit आ गई अब इसकी देखिएगा कि यहां पर देखिएगा कि limit पहले तो कि यहां पर देखिए lhs और अपना rhs क्या equal है अना rhs और lhs equal है तो इससे क्या होगा कि यहां पर अपने पास देखिएगा कि limit x tending to 0 f of x क्या होती है exist होती है ठीक है exist है यहां पर आप देखिए second है इसी का question second में क्या बोल रहा है देखिएगा कि 1 के उपर है अपने पास थोड़ा सा diagram बना लेंगे तो अच्छे से आएगा यानि कि यह अपने पास देखिएगा दो साइड से आएगे तो यहां पर आएगे तो यह आएगी 1- और यह आएगी 1- प्लस ठीक है और अपने पास पता है अब देखिएगा कि हमारा जो limit का discussion हो इसके उपर होने वाला है तो देखिएगा अब क्या है कि पहले हम क्या निकालेंगे लहसस towards । लहसस लाइट देखिएगे तो limit extending to 1 , और f . अब देखिएगा कि 1 के उपर function की जो आने वाली है वो क्या है function कौन सा आने वाला देखिएगा इधर 0 देखिएगा कि 1 इधर है और जो कि हमेशा क्या है 0 से बड़ा है अब 0 से बड़ा है तो इसके लिए function की domain तो यही आने वाली है अपनी यहाँ पे ठीक है न तो function गया आएगा कौन सा आएगा अपने पास ज्यादा के लिए 3x प्लस वाला आएगा ठीक है तो यहाँ से देखिएगा कि function क्या है अपने limit extending to 1 minus और यहाँ पे function की value क्या 3x प्लस का 1 यह किलिए आपको अब आगे चलिएगा अब यहाँ पे देखिएगा एक नई h put करेंगे अब function में देखिएगा कि limit देखिएगा आप h going to 0 और function कितना है 3 और 1 minus का h plus का 1 अब limit को 0 टेट निकरा दोगे तो 1 plus का 1 आएगा तो 3 into 2 और यह क्याएगा 6 यहाँ पे यह भी हो गया किलिए आप अब इसी का दूसरा आप जो भाई है वो क्या है रहस है रहस देखिएगा लिमेट extending to a plus और यहाँ पे भी function के आने वाला same ही आने वाला क्योंकि हम 0 से इदर आगे सारे के सारे तो वहाँ पे function ही a की define है वो अपने पास देखिएगा कि क्या है limit extending to 1 plus function के define है यहाँ पे 3 x plus का 1 यह clear आपको अब देखिएगा कि यहाँ से अपनी जो दुनिया वाली definition है वो लिखेंगे यह और यहाँ पे देखिएगा f of x को क्या लिखेंगे 1 plus का h लिखेंगे और यहाँ से देखिएगा कि अपने पास limit क्या लिखेंगे as tending to 0 आएगा जो क्या 6 है यहाँ पे भी अपने पास देखिएगा कि limit क्या होगी exist हो गयी क्या होगी कि यहाँ पे भी lhs equal to rhs हो गया तो यहाँ पे भी क्या होगी limit x tending to 1 f of x की limit कितनी है 6ich जो क्या है exist है भई limit क्या होगी exist होगी यहां तक ठीक है अब चलते हैं अगले क्यूशन में, अगला क्यूशन क्या वोल रहा है, कि यहां पर अपने वो लिमिट देखिए कहां पर निकालनी है, अब अपने को function दिया वा है यह और यहां पर one के उपर अपने को क्या पूछ रहा है, वो अपनी लिमिट पूछ रहा है, तो हम भी बता यहां पर क्या करेंगे, solution है अपने पास, तो पहले हम क्या लिखेंगे अपनी LHS लिमिट, अब आपको पता है कि LHS लिमिट को हम कैसे लिखते हैं, और जो भी a minus f of, क्या आता है अपना पास, x आता है, ठीक है, यह आता है, अब देखिएगा कि यहां पर a तो क्या है अपना बोलिएगा, a क्या है अपना यहां पर a, a यहां पर 1 और 1 में 1 minus, यानिकि 1 से कम, ठीक है, अब देखिए, number line पर आजाओ थोड़ा सा, यहां से आपको समझ में आएगा 1, अब इससे थोड़ा सा आगे जाएंगे, तो 1 plus, और इससे थोड़ा सा पीछे आएंगे, 1 minus, ठीक है इसको हम LHS और RHS में देख रहे हैं लिमिट को, और इदर से आएंगे, तो अपनी पास देखिएगा कि यह कौन सी side होगी, RHS side, और यहां से देखिएगा, यह, और यह कौन सी होगी, LHS side, यह, तो LHS यहां पर क्या आएगा, 1 plus H, यहां पर आएगा, 1 minus H, आपको पहले तो य function यह है अपना, ठीका, तो यहां से देखिएगा, X से less than पर अपने function देखिएगा कि कौन सा है, यहां पर इदर जाओगे, तो X से less than equal to 1 है, और इदर जाओगे, तो X क्या अपना, greater than to 1 है, तो यहां पर देखिए, function कौन सा है, यहां पर X minus 1 है, यहां पर अपने को कौन सा द यहां से function आएगा पहला x square x square minus का 1 अब देखिएगा कि जो अपने पास जो limit की definition है second value as tending to 0 f of 1 minus का h अब यहां से देखिएगा कि आपके सामने क्या आएगा limit as tending to 0 अब यहां से क्याएगा 1 square तो यहां पर आएगा 1 minus h का whole square minus का 1 अब limit operate करा दो limit operate करा दोगे पहले इसका whole square open कर लो 1 plus का h square minus का 2 h यहां और minus का 1 तो यहां तो देखिएगा कि 1 से 1 तो cancel out होगा h going to 0 होगा तो 0 plus का 0 equal to 0 यहां आगे अपने lh यहां अपनी lhs limit अब देखिएगा कि rhs limit के आएगी अब rhs limit को आपको पता लिखते कैसे x tending to a plus f of x अब यहां पे देखिएगा कि अपनी a तो क्या है 1 और 1 plus यह अब 1 plus पे देखिएगा कि function आगया x से greater than 1 greater than 1 के लिए function देखिए कौन सा है यहां पे function अपने पास x square और यहां पे कौन सा है minus का 1 ठीक है और यहां से अब क्या लिखेंगे अब इस वाली limit को हम लिखेंगे क्या वो ही कि as tending to 0 यहां पे function में क्या लिखेंगे कि 1 plus s लिखेंगे और यहां से देखिएगा कि limit limit as tending to 0 as tending to 0 तो function कौन सा है अपने वाला यह अब यहां पे भी आपको अक्स दिख रहा है वहां पे तो यह लिखोगे यह अब यहां से क्याएगा limit as tending to 0 और यहां से 1 और 2h और minus का h square और minus का 1 अब इसको limit जैसे put कराओगे तो minus का 2, 0, 0 और minus का 2 तो यहां से क्याएगा hence hence क्या है कि LHS does not equal to RHS so क्या लिखेंगे कि limit x tending to 1 f of x क्या होगा does not exist यही अपने पास क्या answer है तो यहां से हो गया अपना 24 question complete अब चलते है 25 में अब देखे 25 question क्या है 20 number देखेगा कि यहां पे अपने को 0 पे देखना है वही कहां पे देखना है 0 बात clear अब यहां से देखेगा कि इसका मतलब क्या है कि x है वह does not equal to 0 है इसमें आप क्या सोच सकते हो कि यह एक तो क्या हो सकता है sir अपना इसके अलावात और कुछ नहीं हो सकता नहीं जहां पे 0 equal नहीं होगा या तो x क्या होगा 0 से बड़ा होगा या x क्या होगा less than 0 होगा तो इस वाले case में देखेंगे तो अब अपने पास देखेगा कि यह जो given function है यह जो function है इसको break कैसे करेंगे break करने के लिए देखे पहले x के उपर restriction है x greater than है और x less than है पहले और x greater than equal to 0 अब आपको यह ध्यान में रखना है जहां पर भी modulus function आ जाए कि एक जो अपने पास याद गरने वाली बात है वो क्या है याद क्या करने है यह function है इसी type का है इसको आपको ध्यान में रखना पड़ेगा 12th में आएगा तब भी यह ऐसा ही बन्या रहेगा जैसे यह आपको यदि कोई modulus function आपको दियावा हो तो इसको कैसे कॉलते हैं यह हमेशा यदि greater than equal to 0 हुआ तो इस केस में हमेशा यह कुलेगा positive बाहर क्या आएगा यानि कि यहाँ पर बाहर क्या लगेगा इसके positive लगेगा ठीक है और यदि x है वो less than 0 हुआ तो इसके बाहर क्या लगेगा negative ठीक है ऐसा का ऐसा तो यहाँ पर यह function आपको open करना आना चाहिए same condition यहाँ पर भी तो यहाँ पर दिकत कहां कर रहा है उपर अब देखे अक्स की greater than की उपर value क्या positive open होगी तो x और नीचे x का x अब देखें नीचे क्या less than है तो उस case में अपने पास minus x कुलेगा और x क्या आएगा और यहाँ पर क्या है 0 है अब देखेंगा second क्या आएगा f of x है ठीक है अब यहाँ से क्या आएगा 1 है और नीचे क्या है minus का 1 है और यह 0 होगा simplified होके x greater than x less than और x equal to 0 ठीक है अब अ कि पहले हम क्या करेंगे अपने पास रहस लिमिट निकालेंगे भई है ना रहस लिमिट देख लेंगे अब रहस लिमिट कैसे denote करते हैं वह देख लो कि x tending to a plus f of x अब इस क्यूशन में देखेंगा कि अपने पास a तो क्या है भई 0 है 0 पे plus और f of x ठीक है यही जीरो से थो तो यहां से तो सीधा ही क्या आगया अपने पास limit extending to 0 से थोड़ा सा बड़ा तो function की value क्या है वहां पर 1 है तो इसका मतलब इसकी limit क्या 1 आई है बस आगे का हम पर जाना ही नहीं है constant आगया ना तो वहीं खतम अब इसी में देखेगा इसका दूसरा LHS LHS में क्या है वही लिम यहां पर A की value क्या है अपनी पास यानिकि A की value है 0 यानि 0 से थोड़ा सा कम यानिकि अपनी left side में क्योंकि number line जैसे आती है देखेगा हम जैसे इसको समझने के लिए number line लाएंगे यहां पर अपना 0 आएगा अब देखेगे 0 से थोड़ा सा plus यानिकि इस side से आ रहे है ना इस साइड के आता है 0- यह अपने पास कौन सी होती है LHS left hand यहां देख ना left hand और यह कौन सा आता है right hand ठीक है यह तो यहां से यह तो अब देखेगा कि 0- h तो हो गया अपने पास यानि 0 से थोड़ा सा बढ़ा तो हो गया अब 0 से थोड़ा सा चोटा है यानि h-0 यानि 0- h sorry 0- h ठीक है तो 0- h पे देखेगा कि function की value तो minus 1 यानि कि इसमें 0 से थोड़ा सा चोटा तो less than 0 पे function की value minus 1 ठीक है तो यह अब देखेगा कि क्या यहां पे LHS और RHS क्या equal है क्या अपनी इक्वल तो नहीं है तो यहां पे क्या बोलेंगे कि यहां पे यह इंप्लाई कर देगा कि limit x tending to 0 f of x is not exist यह यहां पे ठीक है तो यह 25 नमबर का question में अपना complete होता है यह आया अब देखेगा 26 नमबर का question 20 question तो number same to same यह भई मैं आपको बना के देदूंगा यह आप घर से कर लेना ठीक है यहां से limit का concept same ही चलेगा देखेगा कि पहले तो यह कि मैंने आपको एक बार और repeat करता हूं यह दि कोई function है जो कि f of modulus यह होता है तो इसको open कैसे करते है इसको open हमेंसा ऐसे करते हैं कि x की value greater than होनी चाहिए तो यहां से x आएगा और x की value क्या होनी चाहिए less than होनी चाहिए उस time पे अपने पास minus x खुलेगा ठीक है यह आपको ध्यान में रखनी है बात जैसे यहां पर ध्यान में रखोगे तो यह जो उपर अपने को function दियावा ह है कि f of x इसको open कैसे करो गहाई यहां पे हमें पता है कि x नहीं होगा तो यह होग है और x यह होगा थाए जब 0 नहीं होगा थाए अब देखिएगा कि यहां पे तो यह क्या कुलेगा x से णीचे x का्ग है कि हमने क्या ले लिया है यहां पर negative ले लिया ना तो minus x ले खुले और यहां पे positive x आएगा और यहां पे x equal to 0 पे यह 0, ठीक है? यहां से क्याएगा? f of x equal to यहां से minus 1 आएगा, यह 1 आएगा, यह 0 आएगा और यह equal to 0 है और यहां से x greater 0 है और यह x less 0 है अब आपको पता ही है कि LHS और RHS देखिए same to same question बन गया है पीछे वाला है पीछे वाला copy paste करना आपको बस इतने गाम है, ठीक है? तो चलिए अब आगे चलते है, 26 भी complete है, ठीक है? देखिए 27 number क्या बोल रहा है 27 number यहां पे भी एक modulus function आई गया है अपना ठीक है ना? क्या आगया? modulus function आगया उसको open करने का तरीका मैंने आपको बता रहा है कैसे open होगा पहले तो इस function कारी को solve करते हैं function कारी क्या अपने पास f और यहां पे यह है modulus x-5 अब आपको यहां पे 5 तो कोई दिक्कत नहीं कर रहा है बट modulus 5 modulus x कर रहा है mode x को कैसे खोलोगे आप यहां पे मैंने आपको एक बार और recap करता हूँ कि mode equal to x को कैसे open करना अपने को ठीक है? mode x को कैसे open करना यही बात है कि x यदि greater than 0 हुआ तो ऐसे खुलेगा यदि greater than equal हुआ और less than हुआ तो अपना mode x कैसे खुलेगा? यह खुलेगा minus x ठीक है जी? यहीं पे भी वही case है कि यहां पे भी वही x यदि greater than हुआ है और equal to 0 हुआ तो इस case में x minus यह खुलेगा और यहां पे नीचे वाले में minus खुलेगा कब खुलेगा? जब x less than 0 होगा तो अपकी बार अपना देखिए कि limit कहां पे पूछ रहा है अपने को 5 पे limit पूछ रहा है 5 के आसपास इसका मतलब 5 क्या है? 0 से बड़ा अब 0 से बड़ा है तो वहां पे अपनी function की value क्या है? यह देखिए तो अब देखिएगा अब अपने पास देखिएगा कि अपने को limit किसकी पूछ रहा है limit पूछ रहा है limit extending to 5 और f of x इसकी limit पूछ रहा है इसकी limit पूछ रहा है तो देखिए आगे क्या करते हैं तो इसकी limit के लिए अपने पास function होना चाहिए पहले और 5 है तो 5 के LHS और RHS में हमें जाना पड़ेगा ठीक है 5 के उपर देखिए तो number line ले लिजा आप समझने के लिए यहाँ पे अपना कोई यहाँ पे तो 0 है अब 0 से बड़ा देखिएगा 5 है अपना अब 0 से अपना x है वो 0 से बड़ा होते ही अपने पास देखिएगा कि function तो कौन सा आ जाता पहले वाला तो यहाँ पे function तो आ गया f of equal to x minus का 5 clear आपको यह कैसे आया यह आपको पता होना चाहिए देखिए 0 से बड़ा होता है 5 और हमने 0 से x की value यदि 0 से बड़ी है तो उस time पे हमने उने function define कर रखा x minus 5 ठीक है यह अपनोंने यहाँ पे define कर रखा है अब define करते ही चलिएगा आगे चलते हैं अब यहाँ से अपने पास देखिए इस पूरे area में हमें पता चल गया कि 5 है function तो आप देखिएगा कि इस 5 से इदर जाओगे यानि 5 plus h करोगे तब भी यह यह और यहाँ से Jr. फाइप-e'd करोगे तब भी अपना function क्या है यह और यह कौनसी अपने पास देखिएगा यह अपने पास कौनसी है यह अपने पास आपस सम्झणे door यह समजनी के लिए और यह से यह अर यह कौनसी है lhs अब Lhs और Rhs हमें यह निकालनी है अब यहां से क्या करना है अपने को पहले LHS साइड निकाल लो भई इसकी तो यहां से देखिएगा कि f of x extending to minus 5 तो इस टाइम पे अपने पास देखिएगा कि function क्या होने वाला है extending to 5 minus पे function कितना है यहां पे 5 minus पे देखिएगा इधर भी वही function है जो इधर है क्योंकि हम x से greater than है तो यहां से भी function अपने पास देखिएगा कि x से minus 5 है अब यहां से देखिएगा अपनी second definition use करते हैं जो equivalent होती है इसके 0 है तो यहां पे function में क्या लिखते है f of 5 अब देखिएगा कि इसकी limit देखिएगा कि क्या put करोगे x tending to 0 और यहां से क्या करने function में 5-h कर दो यहां से 5 कर दो तो आपका क्या जाएगा 0 आजाएगा यहां पे limit ठीक है limit आए 0 अब इसी परकार हम क्या करेंगे second देखिएगा second क्या है? rhs limit है rhs limit क्या होगी? limit x tending to 5 और यह लिखते हैं rhs limit को यहां पे a की value 5 और function आगया f of x अब limit क्या करेंगे? x tending to 5 plus के उपर function की value क्या है अपनी? 5 plus पे function की value कौन सी है? यही f of यहां से क्या है? x minus का 5 है अब इसमें देखिए function में एक जो अपनी पास equivalent होती है वो 0 है और function में क्या लिखते है? 5 minus का h यह कौन सा? rhs है अपना 5 plus h अब यहां से function में value put करा दो जहां पे भी आपको x दिकरा वहां पे हम 5 plus h रखेंगे और यह ध्यान में रखना जहां पे भी h plus आता है वो अपने को यह दिखाता है यह फिर और क्या लिख सकते हो आप 5 plus भी लिख सकते हो इस definition के according इसी परकार यहां पे भी हमारे पास देखे 5 minus आ सकता है वह भी अपने को कौन सी दिखाएगा lhs को so करेगा यहां से function में आप value रख दिएगा तो 5 plus h minus का 5 और यहां पे देखेगा कि limit यहां पे limit के आई h tending to 0 आई और यहां से क्या आएगा 5 plus h minus का 5 अब 5 से 5 cancel out हो आट तो limit गई h पे h हो गया 0 यह देखेगा कि यहां से hence क्या हो आए hence lhs और equal to क्या आएगा rhs आगया तो यहां पे क्या हो गया कि limit extending to 5 f of x क्या हो गया exist हो गया यह यह तो जीत गया आज की दोड़ तो चलिए अब आगे चलते हैं यहां पे आपको यह दी कुछ problems है limit कैसे क्या find out कर रहे हैं तो पूछ सकते हूं यानि simple सा funda अपना रहे हैं अब जीरो से greater than हुआ तो अपने पास function कौन सा आ रहा है यह आ रहा है यहां पे बारिकी से मैं आपको यहां पे deliver कर रहा हूं और यहां पे देखिए mode x कैसे हम open कर रहे हैं यदि x की value greater than 0 होगी तो यह अपने आप खुल जाएगा और यह दि देखिए negative आते ही यह क्या करता है mode का मतलब होता है positive number ही देता है बार output में positive देता है चलिए आगे चलते हैं 28 number अब 28 number क्या बोल रहा है देखिएगा थोड़ा सा 20 number 8 है कि यहां पे function है और piecewise define है अब देखिएगा कि यहां पे अपने पास limit तो exist करा दी इसने और यहां पे क्या पूच रहा है अपने पास a और b की वेली पूच रहा है अना a और b की वेली बता दो इसको यह तो इसको कैसे solve करना है वो देखेंगे पहले हमारे पास देखिए यदि यह limit exist है इसका मतलब LHS और RHS क्या है equal है तो इस कानी से अपने को यहां पे यह समझ में आ रहा है कि यहां पे अपने को निकालना क्या है कि एक तो LHS निकालना है और एक क्या निकालना RHS निकालना है और उसको equal करना है कि f of 1 पे और f of 1 पे function की value कितनी है 4 है पहले तो इस function को आप समझे कि कैसे आ रहा है आक से छोटे के लिए यह function आ रहा है आक से बड़े के लिए यह function आ रहा है और equal के लिए यह 4 आ रहा है यह बात है तो अब अपने को क्या चीए पहले हम LHS निकालेंगे तो solution के लिए solution कि क्या है कि अपने वो पहले हम क्या निकालेंगे LHS limit ठीक है अब देखिएगा कि LHS limit तो LHS limit देखिएगा तो यहां से हम क्या लिखते है इसको function है अपने पास किसके उपर 1 के उपर देख रहे है तो क्या लिखेंगे LHS में x 1 minus और f of x ठीक है अब यहां से थोड़ा सा number line पर आजो आपको समझाने के लिए जैसे कि यह अपने पास number line है और यहां पर अपना 1 है ठीक है अब यहां से हम इस तरीके से आ रहे हैं इसके उपर साब बनके ठीक है और यहां पर क्या लिखते है 1 plus h होता है यहां फिर इसको लिख सकते है लिमिट की definition के according और यहां पर देखिए कि यहां पर लिखेंगे 1 minus h इसको क्या लिखेंगे 1 plus यहांनी कि 1 minus लिख सकते हैं और यह अपने पास कौन सी limit होती है वही LHS होती है यह कौन सी होती है वही RHS होती है यह मैंने डाइग्राम के through भी आपको समझा दिये हम 1 के उपर एकजिक्ट नहीं जा रहे है हम उसके आसपास खेल रहे हैं अब यहां से देखो के तो देखिए इससे आगे x की क्या value हो सकती 1 plus h यहांनी कुछ small सी value ठीक है अब देखिएगा की 1 minus h पे यहांनी की x से छोटे पे देखिएगा की 1 से छोटे पे अपने पास function की value क्या रही है इधर तो 1 से छोटा है ना इधर x क्या है 1 से छोटे हैं और इधर क्या है x है वो बड़े है 1 से ठीक है 1.1 है 1 1 2 है number line पे अब इसी को डाइग्राम को देखते हैं देखिएगा की हमारा lh side lh side में 1 minus 1 हमने denote किया है और इसके उपर function देखिएगा की x से less than के लिए x से less than के लिए यह function है अपना यहां पे तो यहां पे क्याएगा x और minus 1 के लिए function कौन सा है देखिएगा की a plus का b x है ठीक है यहां तक clear है x tending to 0 है और यहां पे क्या करते है function में क्या लिखते है 0 और यहां पे 1 है क्योंकि इस side में आ रहे है lhs में तो 1 minus h अब यहां से जैसे हम h को देखिए 0 tend करा देंगे तो हम कहां पे आ जाएंगे 1 पे आ जाएंगे तो यहां पे देखिए यहां पे अपने पास देखिए x था वहां पे देखिए 1 minus h पुट करा दो 1 minus h आ गया अब limit पुट करा दो कि यहां से आएगा a plus b और यह आगा b 1 minus 0 और यह क्या आएगा a plus b यहां से आगया lhs अब देखिए देख लीजेगा कि क्या आएगा अपने कुछ यह rhs भई अब rhs में इधर आ जो भई यह अपना rhs है अब rhs में है तो हम क्या लिख सकते हैं limit कैसे लिखते हैं rhs की कि limit क्या लिखते हैं 1 plus f of x यह लिखते हैं अब 1 plus पे function की value x से greater than के लिए x से greater than के लिए यह वाला function आएगा अपना x से greater than के लिए यह वाला function है अपना अब दूसरी जो definition हम use कर रहे हैं कि x tending to 0 जैसे कि देखिएगा कि h जैसे हमारा देखिए 0 की तरफ जाएगा यानि कि 0 0 जैसे कर देखिए h को तो वह अपने पास देखिएगा तो इस परकार से यह definition आती है तो यहां पर लिखेंगे 1 plus h अब जहां पर भी आपको function में x तिक रहा है वहां पर आप क्या रख दो यह रख दो तो b a और यह क्याएगा 1 plus h यहां से अब यह क्याएगा limit put करानी है यहां पर दो यह total यह है और यहां पर भी यह है तो limit put करा दो अब limit put करा होगे तो b minus a plus 1 plus 0 यह अब यहां से देखिएगा यह आपके सामने b minus a आया है अब according to अपनी condition क्या दियावाए कि limit क्या दियावाए कि x tending to 1 f of x equal to किसके है f of 1 के किसके equal है f of 1 के f of 1 के होते ही देखिएगा कि यहां से देखिए पहले lhs है वो इसके equal होगा f of 1 के तो यहां से लिखेंगे तो पहले तो क्या होगा a plus b according to question वो क्या होगा अब second condition में क्या हैगा b minus का a होगा जो की 4 आएगा ठीक है ठीक है ना क्यूंकि यह दोनों को imply कराता है यहां पर lhs और rhs और lhs और rhs क्या होगा f of 1 के तो मैंने यहां पर f of 1 देख लिए एक जगा इस प्रकार से की है ठीक है अब आगे देखिएगा अब अपने पास देखिएगा कि 2 equation आ चुकी है क्या आ चुकी है दोनों 2 equation आ चुकी है 2 equation कैसे आई? a plus ka b equal to 4 और यहां पर क्या एगा? b minus ka a equal to 4 देखिए दोनों को जब भी add करेंगे तो दोनों को solve करके आएगा 2 b equal to 8 और यहां से आएगा b equal to 4 यहां से आएगा b equal to 4 b equal to 4 आया यहां देखिए अब देखिए सेकेंड में अब देखिए किसी में भी b value पुट करा दो आप तो अब b value पुट करा दिया आपने यहां पर a plus ka b equal to देखिएगा की और यहां पर अब यहां पर देखिएगा की आप क्या कराओगे b equal to 4 put in equation in equation कौन सी अपने पास? इसको first देदो और इसको second देदो in equation first तो देखिएगा की कैसे आएगा a plus ka b और यहां से और यहां पर क्याएगा अपने पास 4 थाई तो यहां से देखिएगा और यहां से अपने पास देखिएगा b equal to 4 a equal to 0 तो यहां से क्या आएगा अपने पास देखिएगा b equal to 4 a equal to 0 तो भी अपने पास देखिएगा की f of 1 के बराबर है तो यह अपना question होता है बड़ा अच्छा question है तो 28 होता है खतम चलिया आगे चलते हैं 29 को करते हैं 29 देखिएगा की क्या है अब देखिएगा की a1 a2 a3a और an है और be a fixed real number and define a function यहां पर define a function यहां से यहां से यह आया function क्या है यह कि x- a1 और x x- a2 और x- a3 और डेख डेख कीतना है x- an यहां से यह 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 अब क्या कर रहे हैं यहां पर अपने पास एक function है पहली चीज़ तो अपने को क्या पूछी है वह देखिएगा what is the limit of a x- a तो सीधी बात है पहली बात तो यह कि limit क्या है extending to a1 f of x तो यह क्या है तो इसी को proceed on करते हैं तो यहां से देखिएगा limit लगा दो function के उपर extending to a1 अब यहां से देखिएगा कि f of x है और यहां पर भी limit लगा दो extending to a1 है और यहां से क्या हैगा x- a1 x- a2 है और कहां तक है x और an है अब limit आप अलग-अलग तो क्या हैगा extending to a1 x- a1 और limit यहां पर क्या हैगा extending to a1 और x- a2 है और देखिएगा कि limit extending to a1 है और x- an है अब जैसे इसमें देखिएगा limit आप जैसे operate करा दोगे तो a1 और a1 आगे तो जाना ही नहीं अपने को और यहां से a1 a2 है और यहां पर देखिएगा कि a1 और an है यह तो यह तो 0 होई गया अपना यह 0 हो गया और बाकी का जो भी है कुछ उसे मतलब नहीं है और यह अपने पास a का answer तो आ गया 0 अब देखिएगा कि second क्या है second में देखिए 4 sum a है वो जबकि इसके equal नहीं है यह जितने यहां पर a1 a2 a3 थे नहीं यहां पर इसके equal नहीं है नहीं यह तो अची बात है commute the f of a अब इसको भी commute करी लेते है इसमें कोई जितना कोई दर्द बरा काम तो है नहीं अपने पास तो पहले तो अपने पास देखिएगा कि function है function क्या दिया वा था अपने पास x-a1 और यहां से x a2 और x a3 और यहां पर क्या है x-an है ठीक है यह अब यहां पर हमें पता है कि यह जो a है वह does not equal to a1 a2 day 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 an है क्लिए रहें यहां तक बात है अब अपने को क्या करना है कि limit operate करा नहीं है x tending to a और वह है अपने पास f of x और limit tending करानी है x going to a ठीक है और यहां तक अपने पास function में क्या है x a और यहां से x a2 और x an ठीक है अब limit operate करा दो अब यह तो equally नहीं है तो 0 तो होंगे नहीं अब limit operate करा होगे तो product है तो सब पे अलग-अलग limit लगाओ सब पे क्या लगाओ अलग-अलग limit लगाओ तो है extending to A x-an इहां तक अब जैसे आप यहां पे लगाओगे तो क्या करोगे? यहां पे आएगा A & A1 और यहां से क्या आएगा a, a2 और आगे वाला क्या आएगा a, a3 और ड, a, a, an अब देखिएगा कि हम अपने 30 नंबर के क्यूशन को सोल करते हैं, देखिएगा कि अपने पास एक function define है जो कि इस तरीके से face-wise define है अब अपने पास x है, वो less than x equal to 0 भी है और x क्या है, greater than भी है अब अपने पास देखिएगा कि यह a है अब यह a क्या हो सकता है या तो a क्या हो सकता है, equal to 0 हो सकता है a क्या हो सकता, greater than हो सकता है या फिर a क्या हो सकता, less than तो तीन condition आएगी एक के ऊपर ठीक है, और उसी पे base पे हमें कुछन सोल करने है तो पहली जो कंडिशन है सोलिशन है रहा? तो देखिएगा कि पहले हमने क्या लिया कि फिर्स्ट कंडिशन फिर्स्ट कंडिशन एक्वल डू जीरो ठीक है अब जैसे एक्वल डू जीरो लिया तो हमें देखिएगा कि लिमिट पे कहां पे डिस्कॉशन करना है एक्वल डू जीरो पे और एफ ओफ एक की लिमिट हमें फाइंड आउट करने है ठीक है तो यहां से देखिए अपने पास यहां पे खानी दो तरीके से चलती है एक LHS में एक RHS में तो पहले हम क्या करेंगे अपना LHS फाइंड आउट करेंगे क्या करेंगे कि लिमिट अक्स टेंडिंग डू जीरो और LHS यह जीरो माइनस आता है और F यहांनी कि 0 से यहांनी 0 नगेट हुए यहांनी 0 से कम पे 0 से कम पे कौन सा function है अपने पास यह ठीक है कौन सा function आएगा कि अपने पास आएगा modulus x plus का 1 यहां पे कौन सा function आएगा x tending to 0 minus और यहां पे आएगा अब देखिए 0 से कम के अपने को पता है कि एक note आपको पता होना चाहिए क्या कि यहां से हम क्या जानते हैं देखिएगा क्या है कि यहां पे अपने पास देखिएगा modulus x है वो equal to minus x होता है when कब होता है कि when x है वो less than 0 है तो यहां पे देखिए कौन सा domain मेंसे ले रहे है तो यहां से देखिएगा कि क्या हैगा कि x और यहां से क्या हैगा x tending to 0 minus यहां में modulus x खुलेगा अब जो देखिएगा आप देखिएगा कि x को 0 tend करा लो या फिर अपने बास देखिएगा जो अपने लिखते हैं कि जो second जो दुनिया बताती है f of a going to 0 तो 0 minus h जैसे लिखोगे आप तो आपको अपने आप ही पता चल जाएगा कि जो x की जगह है वो क्या लिखना अपने को limit x tending to 0 और यहां पे negative 0 minus h plus 1 यह अब इसकी limit है वो अपने पास में क्या आ रही है वो आ रही है 1 यह तो यहां से देखिए यानि जब हमारी condition है वो x a equal to 0 अतब की condition यह है अब second में देखिएगा कि क्या है rhs है rhs में अब rhs में कैसे हम लिखते है limit x tending to 0 plus और यहां पे function की value अब 0 plus का मतलब 0 से थोड़ा सा जादा है यानि कि जब हम limits को discussion करते हैं तो 0 यह है अपने पास तो 0 के left तो 0 से थोड़ा सा right hand में तो positive तो यहां से देखिएगा कि क्या आने वाला यहां पे अपने पास देखिएगा function क्या आएगा x greater than 0 x plus और यहां से modulus x plus का 1 यहां पे 1 अब देखिएगा यहां पे 0 है अब 0 से आगे क्या लिखेंगे x की value greater than 0 है और यहां पे क्या आएगी x की value less than 0 आएगी इदर और बीच में देखिएगा कि यहां पे x equal to 0 है यह अपना अब देखिएगा कि यदि हम 0 से इदर जाते हैं तो इदर तो अपने पास देखिएगा कि क्या आता है 0 plus 0 plus h इसका मतलब rh side और यहां पे इसको denote किसे करते हैं plus 0 plus से और इदर देखिएगा कि यह कौन सी है इदर जब भी हम आएंगे ऐसे साब बनके तो ऐसे और यहां पे क्या आएगा अपने पास आपको समझ में आने चाहिए इसलिए अब यहां पे x से greater than इस side में x से greater than के लिए function कौन सा यह अब यहां पे देखेंगे तो x अपना क्या है greater than है तो चूँकि यहां पे देखिएगा कि क्या है modulus x होगा वो equal to x होगा और चूँकि यहां पे क्या है अपने पास x है वो greater than 0 है तो यहां से अब अपने पास देखिएगा कि modulus x tending to 0 plus function क्याएगा x minus का 1 ठीक है limit यहां पे क्याएगा h tending to 0 आएगा और यहां से क्याएगा 0 plus h करना पड़ेगा यहां पे क्या लिखेंगे पहले function में 0 plus h लिखेंगे और यहां पे आगे देखिएगा अब आगे में अपने पास देखिए function कौन सा है function अपने पास यह था यह अब यहां पे लिखेंगे यह वाली जहां पे x है अपना 0 plus का h और यहां पे limit extending to 0 है और यह क्याएगा minus और यहां पे क्याएगा 0 minus 1 और यहाएगा minus 1 तो यहां पे क्या है अपने पास देखिएगा कि LHS है वह RHS के equal नहीं है तो क्या होगी अपनी यहां पे limit exist नहीं करेगी ठीक है तो यहां से क्या करेंगे तो यहां पे देखिएगा कि limit extending to 0 f of x is not exist यह ठीक है यहां पे exist नहीं कर रहा है अब आगे चलते हैं अपने पास देखिए एक क्या होगा जब greater than 0 होगा उस case में क्या करेंगे ठीक है न इसलिए अब देखिएगा कि जब अपने पास देखिएगा second case जब हम लेते हैं क्या कि a है वो greater than 0 है a greater than 0 है ठीक है अब चलिएगा अब अपने पास देखिएगा कि यहां पे है अपने पास यह limit कहां पे निकालने है limit extending to a अब a f of x पहले तो हमें function का decision लेना पड़ेगा कि यहां पे हम function कौन सा ले कि function लेना पड़ेगा कि अब a से ज़्यादा greater than के लिए जा रहे हैं तो a की value क्या greater than 0 है इसके लिए यहां पे क्या कर सकते हैं यहां पे जो अपना function होगा वो क्या होगा वो अपने पास आएगा x-1 यहां पे क्या आने वाला है अपना यह मौडूलस x-1 अब यह अब इसको समझना पड़ेगा कि हम जो value लेते हैं approximate a क्या है यहां पे जो अपने पास a है वो क्या है कि देखने वाला इक बात है कि a की value है वो अपने पास होगी greater than 0 है तो greater than 0 हुआ तो greater than 0 हुआ तो यह a है जो कि x almost x के equally तो है तो यहां पे लेके देखेंगे तो a है वो greater than 0 होना चाहिए तो इसलिए हमने यह function लिया है तो यहां से अपने पास function तो यह आ गया अब इसमी क्या करेंगे हम अपने पास कि lhs limit निकालेंगे और rhs limit लेकालेंगे ठीक है तो यहां से rhs लिए lhs limit के लिए क्या करते हैं x tending to a minus f of x वोई बात अब यहां पे भी अपने पास देखेंगे function की limit function कौन सा लेंगे यह लेंगे क्यूंकि अब तो सारा का सारा यही function है अपने पास यहां पे तो यहां से देखेगा x tending to a और यहां पे function क्या अपने पास x plus का यह अब यहां पे क्या लगाने वाले है? यहां पे अपने पास दीखेगा कि limit जैसे a operate करोगे यहां पे जैसे a operate करोगे तो modulus a minus का a आएगा और अपनों ने देखिएगा कि a को क्या ले रखा है positive ले रखा है तो यहां से बाहर क्या आएगा a अपना a ही आएगा क्योंकि a क्या अपने पास positive है तो यहां से एक दो देखिएगा कि lhs limit क्या आएगी a minus का 1 यहां तक अब इसी case में अपने पास देखिएगा कि क्या आने वाला है कि a less than 0 नहीं a less than a तो यही रहगा ठीक है अब यहां पर अपने को कह चीए lhs limit चीए rhs चीए sorry rhs वो कैसे निकालने वाले हैं कि limit rhs को पहले यह तो देख लो कि हम denote किसे करते हैं a plus से और यहां पर function यहां पर देखिए overall function हमने defining यही कर रखा है कि function a से जैसे greater than होगा a कोई भी particular number होगा और देख लीजेगा कि a है वो कहां पर lies करेगा a lies करेगा कि 0 से लेके x के बीच में कहीं पे भी तो यहां से है तो यह तो positive number है और positive पर modulus हमेशा ही positive खुलता है यह भी बात आपको ध्यान में रखनी है ठीक है तो यहां से देखिए function क्या आन आने वाला यहां पर भी यह आएगा extending to a plus और यहां पर कहाएगा modulus x minus का 1 अब आपको पता है कि जैसे आप limit यहां पर क्या operate कराओगे limit a tending to x plus का minus a tend करा दो limit limit जैसे आप put कराओगे तो यहां पर आगा a minus 1 अब आपको पता है कि उपर हमने लिख रखा कि a क्या होता है greater than है य यहां पर modulus तो अपने यहां पर ही ऐसा ही खुलेगा यह आएगा a minus का h तो यहां से देखने पर अपने को देखिएगा कि अब क्या हो रहा है कि function की limit है वो क्या exist हो रही है कि पहली तो बात यह कि यहां पर देखिएगा कि lhs और क्या हो रही है rhs limits दोनों ही क्या हो रही है So, यहाँ पे देखेगा कि So, तो limit क्या होगी? Limit भी इनके exist ही करेगी क्या होगी? Limit exist करेगी किसके लिए? A और F इसके लिए? ठीक है? यहाँ पे इसके लिए अपने पास limit exist करेगी वेन क्या है? अपने पास A greater देन है तब ठीक है? अब देखिएगा कि Second अपने पास जो case था जब अपने पास देखिएगा कि A A क्या है? लेस्टेन 1 है और A कहाँ पे लाइस कर रहा है? अपने पास देखिएगा अकस से A less than 0 पे यह ठीक है? अब यहाँ पे देखिएगा आपके सामने अब इस परकार से जब भी function है तो वहाँ पे अपना पहले तो function देखना पड़ेगा इसके लिए कि function क्या होने वाला है? ठीक है? इसके उपर वाली condition में देखिएगा कि A lies करता है 0 से छोटा है और X के बीच में ठीक है? तो यह कौन सा case अपना? यह देखिएगा पहले वाला case ही तो जीरो से छोटे के लिए ठीक है? जीरो से छोटे के लिए अपने पास modulus क्या हैगा? function है अपने पास X plus का 1 ठीक है? अब यहां से क्या होगा? यहां पे अपने को LHS limit भी निकालनी पड़ेगी और RHS भी तो LHS निकालो भई इसकी अब LHS में notation सेम ही चलने वाले देखिएगा कि इसको denote कैसे करते हैं? यहां पे लिख दें LHS में यह और minus F of X और यह क्या हैगा? limit extending do यहां पे A- तो A- के लिए क्या करने वाले हैं? A- पे function की value सेम ही आने वाली है वही सब के लिए ही यह रख दो अब limit tend करा दो यहां पे limit जैसे आप यहां पे limit tend कराओगे A तो यहां से क्या हैगा आपका? limit tend कराओगे तो A plus और यहां पे plus 1 अब आपको यहां से modulus कोलते वे ध्यान रखना है कि यहां पे A की जो value है वह क्या है? negative है इसलिए यहां पे अपने पास modulus आएगा वह minus A plus 1 आएगा ठीक है? कि mode A है वह equal to minus A Y क्यूंकि यहां पे जो mode है वह less than क्या है? 0 है एक तो यह limit आगी आपकी तो इस थोड़ा सा इस region को हमको नीचे write down करेंगे यहां पे देखिएगा यह लिखिएगा कि mode A equal to minus A है क्यूं है? क्यूंकि यहां पे जो A है वह less than 0 है ठीक है? आगे उपर conditions है अब इसी का देखिएगा second part अपने पास क्या है? RHS limit है RHS को लिखते कैसे वह आपको पता होना चाहिए कि A plus और यहां से function function आपको पता होना चाहिए कि function अपने यहां पे लिख रखा पहले अल्रेडी यह अपना function होने वाला है और यह A plus function अपना आगया A X की जगह क्या लिखेंगे? function अपना क्या है? X modulus plus का 1 यह ठीक है? function क्या आया? यहां पे limit operate कराओ limit extending to A आएगी यह ठीक है? अब देखिएगा limit क्या है? अपने पास वही same है कि A plus का 1 यह आई limit बट अपकी बार देखिएगा कि अपकी बार भी यह बात है कि अपने पास जो A है वह क्या है? less than तो यहां से देखिएगा अपने पास वही A minus का 1 आएगा प्लस ठीक है? यह दो parts हो गए है इसकी LHS और RHS और यहां पे लिखिएगा चूंकी कारण क्या है इसका? therefore ठीक है? तो यहां पे A modulus है वह क्या आएगा equal to minus A आया क्यूं आया? क्यूंकि A की value है वह less than है वही यहां पे ठीक है? इसलिए अब देखिएगा कि अपने पास यहां पे क्या आया? कि यहां पे LHS है जो क्या है? आया RHS के equal आया ठीक है? तो यहां से अपने पास देखिए अगेन क्या है? कि F of X और यहां से देखिएगा कि A और F of X की जो limit है limits क्या है? exist है भई यह अब देखिएगा कि overall summary क्या है इस question की वह है अपने पास देखिएगा कि क्या? इन दोनों conditions में हमें देखिएगा A के उपर है एक बार A अपना greater देना है एक बार A है वह अपने less देना है यह बड़ी खासी एतबात है इस question की यहां पर A है वह यह है और यहां से देखिएगा कि A हो है वह ठीक है? यह अपने पास देखिएगा थर्ड केस था इसका जो हमने solve किया है overall बात क्या है? कि F की जो limit है F of A है और वह क्या होगी? एक जिस्ट होगी एक जिस्ट है एक जिस्ट वैन अपने पास देखिएगा कि A क्या है अपने पास greater than 0 है A क्या है? A है वह less than यह अपने पास क्या answer है अब चलिएगा हम अपने next question पर चलते है अब देखिएगा कि हम अपने 31 number के question को solve करते है इसमें अपने को देखिएगा कि function पूछा है जो satisfied करता है इस वाली condition को देखिए यह तो अपने को यह limit के उपर क्या निकालना लिमिट निकालना है उसकी ठीक है तो यहां से देखिएगा solution कैसे करना है अपने को अब solution कैसे करेंगे देखिए हम तो करते है solution आए यहां पर पहली बात limiting है और यहां पर रखो इस function को f of x minus 2 नीचे क्या आएगा x square minus 1 और equal to π यहां तक आप अप जैसे आप देखिएगा कहाएगा कि यहां पे क्या करोगे oneák अब देखिएगा आगे क्या है इसवाले को इदर आप इदर लेकिए चले जाएगा कि limit extending to 1 है और यहाँ से क्या आएगा function है f of x है और minus का 2 है और यहाँ से देखेगा कि h है और πाई है और limit extending to 1 है यहाँ पे क्या आएगा x square minus का 1 ठीक है अब देखेगा कि आपको क्या चीए कि limit यह तो हमें चाहिए भई अब 2 पे limit लगाओगे तो क्या आएगा 2 पे तो 2 यह आएगा 2 पे 2 आएगा और यहां से देखेगा कि πाई है और यहां पे लिमिट जैसे आप उपरेट करोगे यहां पे जैसे आप लिमिट तो अक्स की जगह 1 पुट करोगे 1 माइनस का 1 0 हो गया और यहां से देखेगा कि लिमिट पूछा था कि limit extending to 1 पे क्या एगी f of x तो यह ही अपने पास क्या है आंस्वर है भई ठीक है चलिएगा अब अपने 32 जो कि last and final question है अपना exercise का देखिएगा क्या है यहां पे पूछ रहा है कि यह बोलिए कि f f of अपने को दियावा function अपने को piecewise define function है देखिएगा for what integer value of m or n m or n does that both f यानि कि 0 पे अपने देखिएगा कि exist होना चीए और इसके उपर extending to 1 के उपर अब देखिएगा कि जब भी हमें इस तरीके की limit दी हुई हो limit के बारे में पुछे तो अपनी कानी है वो दो तरीके से चलती है एक LHS पे चलती है वो ही है कि पहले हम यहां पे देखेंगे पहले हम solution में पहला जो discussion होगा वो हम क्या करेंगे first वो अपने पास होगा limit extending to 0 पे होगा और f of x आएगा इसके लिए करेंगे अब इसके लिए करेंगे तो और इसके भी 2 parts में कहानिय चलेगी ठीक है यहां पे 2 parts में कैसे चलेगी देखेगा एक चलेगी यहां पे LHS में और एक चलेगी आपको ने पे रहे चमे यहांदे के लिए कि अब Installation बेखेगा की यहां पे LHS में कैसे चलेगी यहां पे 0 है यहाँ पर 0 है अब limit है जो कि extending to 0 है और LHS है तो 0, minus और यहाँ पर function यहाँ कि 0 से थोड़ा सा छोटा यहाँ कि 0 देखिएगा कि यह है अपने पास थोड़ा सा समझने के लिए 0 है अब 0 से minus है तो इस side में आगे LHS side में आगे LHS side के अंदर देखिएगा 0 से छोटे पर function कौन सा अपना वह है अपने पास देखिएगा कि limit extending to 0 यहाँ पर क्या लिखते है m m square plus का n यहाँ से क्या आता है अपना यहाँ पर limit लिखेंगे limit h tending to 0 अब देखिए function में क्या लिखेंगे 0 minus का h यह अपनी second definition थी जिसके according हम इसको लिखते है तो यहाँ से क्या आगा limit h tending to 0 और जहाँ पर अपने पास देखिएगा कि जो m था और यहाँ पर लिखेंगे यह और plus का यह आएगा n अब यहाँ से क्या आएगा आपका तो यहाँ से m और यहाँ पर h square तो h की जगा limit tending करा दो और यह आएगा और यहाँ से क्या आएगा n यह आएगा अब देखिए अब दूसरा rhs rhs में हम क्या गड़ने वाले rhs की पहले तो basic definition आपको पता होनी चाहिए कि 0 प्लस पे और function कैसा आएगा वो देखो 0 extending to 0 प्लस इसके उपर function आपको कैसा दीखेगा इसके उपर आपको function है वो क्या होना चाहिए जीरो से थोड़ा सा लीड बड़ा तो 0 से बड़े के लिए देखिएगा कि यह वाला यानिकि 0 प्लस तो 0 से थोड़ा सा बड़ा तो यह से 2nd number का, यहां से idea लग सकता ना, 0, यहां पर number line पर x होगा, तो 0 से बड़ा, इसलिए, तो यहां से 0 से बड़े पर function की value क्या है, n, x, or m, यह है, अब देखिएगा कि यहां से क्या आने वाला है आपका, कि limit, x tending to 0 plus, और यहां से हम क्या लिखेंगे, अपने पास यह तो आए ग 0, और यह क्या आगा, f of 0 plus h, अब जहां पर भी अपने पास function था, उसमें क्या लिख देंगे, यह वाली definition यूज करा देंगे, n, 0 plus h, और plus m, यह, अब इसको इसको अंदर multiply कराएंगे, तो यह तो limit होगी 0, और यहां से आगा m, देखिएगा कि क्या है, अब देखिएगा कि कब होगा यह, अब दोनों क्या distinct integers हैं, यहां से देखिएगा कि अब यहां पर limit के लिए देखिएगा कि क्या होगया, कि क्या करेंगे, कि यहां से देखिएगा कि limit extending to 0, f of x है, वो exist है, exist होंगे, if lhs और क्या होगा, rhs equal, ठीक है, यह, अब इसका मतलब कि दोनों क्या होने तो इसका मतलब जो lhs है, वो अपने पास क्या है यहां पर, वो आया, n और equal to m, दोनों equal है, तो equal होने के लिए देखिए, जितने भी अपने पास integers होंगे, उनके लिए, सभी के लिए, जो equal integers होंगे, 1, 1, उनके लिए क्या होगी, यह वाली exist करेंगे, तो यहां पर क्या वो क्या होगी, limit exist for all integers, टीक है, for all integers के लिए क्या होगा, यह satisfied करेगा, अब देखिए क्या होगा, अब देखिए क्या सेकेंड, सेकेंड में अपने को 1 की उपर discussion करना है ना, और रुकिएगा कि यहां पर इस तरीके से exist नहीं गरेगा, अपने पास देखिए, यह गलत है यहां पर, क्या होगा कि देखिएगा कि limit, will be, exist, when, क्या होगी, कि n और m, यानि दोनों integers क्या होगे, अपने, equal होगे, यह, ठीक है यहां तक, अब इसी का देखिएगा कि आप second part देखिएगा कि क्या है, second part में अपने को checking करनी है, देखिएगा कि second part, second part, second part क्या बोल रहा है, कि यहां पर limit किसके बारे में discussion करना है, इसके बारे में discussion करना है, ठीक है, तो इसके बारे में अपने को, कहां पर यह exist करेगी तो पहले वही कानी, यहां पर भी LHS में जाएगी, और एक कानी कहां पर चाहेगी अपनी, एक क्या जाएगी RHS में, वही, अब देखिएगा कि LHS की limit कैसे लिखते हैं, जनरली लिखते हैं, और यहां पर 1 पर कर रहे हैं, तो 1 minus f of x, ठीक है, अब real number line सोच लिजए आप अपने मन में, और यह 1 है, और इधर जाओगे तो 1 से plus है, इसका मतलब x है, वह greater than 1 है, और इधर क्या है x से less than है number line पर, ठीक है, तो यहां पर देखिए, अब function कौन से आने वाला है, यह जो है, वह function decide करने वाले हैं, यहां पर, ठीक है, इसलिए कर रहा हूं है, यह मह, यह वाली महनत, ठीक है, तो यहां से देखिएगा कि x है, यहां कि 1 से minus, यहां कि LHS side के उपर function कैसा होगा, अब देखिएगा कि 1 से चोटे के उपर function क्यों सा है, n plus का m, 1 से चोटे पर अपने पास देखिएगा कि function क्या है, यह, ठीक है, यह आगया अपना, तो यहां से देखिएगा कि जैसे आप यह वाली limit लगाओगे, कि limit x tending to 1 minus का इधर क्या आएगा, n x plus का m, कि यह, तो limit देखिएगा कि x tending to, यहां से तो यह clear हो गया, अब देखिएगा, इसी के equivalent अपने को जो second definition, x tending to, x tending to 0 वाली और यहां पर f है, f में हम क्या करेंगे भई, कि जो अपने पास a है, उसमें क्या करेंगे, 1 minus h करेंगे, यह तो अपनी क्या होती है, lhs definite, lhs limit होती है, तो यहां से क्या हैगा, अब function है, function कौन सा अपना है यहां पर, function यह रहा भई, तो इसमें put करा दीजएगा कि limit क्या हैगा, h tending equal to, यहां से 1 plus, और 1 h, और यहां पर क्या हैगा, m, यह है, और देखिएगा कि इधर, limit h tending to, यह सब, और यहां से देखिएगा, कि यहां पर h going to 0 आया, यहां पर क्या हैगा, देखिएगा कि, यह अपने पास n है, यहां पर 1 minus का 0 हो गया, और यहां पर m आ गया, तो n plus का m, यह है, ठीक है, यह अपने पास क्या है, lhs limit है, आप इसी में देखिएगा कि rhs, rhs यह वाली side x से, यहां कि greater than 1 पे, तो 1 plus limit, देखिए, lhs को हम देखिए, यहां पर 1 है, 1 plus, और यह अपने पास देखिएगा कि function है, ठीक है, कि limit, यह, 1 plus के उपर function क्या होने वाला है, यहां पर देखिए, 1 से greater than पर यह वाला function है अपना, ठीक है, तो, देखिए, 1 से greater than, 1 से greater than पर यह वाला function है, तो देखिएगा कि यह यहां पर है, और 1 से greater than पर अपना function है, nx का q, plus का m, यह, अब यहां से function यहां पर रख दो, और m, यह, अब देखिएगा कि यहां से क्या करने वाले हम, कि यहां पर limit, अवोई h, tending और यहां पर function में हम क्या लिखेंगे, अपने पास 1 है, एक ही जगा, तो 1 plus h कर देगे, अब यहां से क्या करने वाले है, अब देखिएगा कि यहां पर भी function में, आपको क्या दिख र यहां से, अब जैसे आप h को 0 पुट करोगे, तो यहां से 1 plus का 0 h cube और यहां पर n plus का m, और यह देखिएगा कि n plus का m, यह तो equal आगे है यहां पर, अब equal आते ही देखिएगा कि क्या condition आई है, कि यह देखिएगा कि lhs, यहां पर है, अब limit exist कप करती, जब lhs और rhs equal है, त यहां से देखिएगा कि, कि limit extending to, क्या हैगा, अपने पास 1 है, f of x है, वो क्या होगी, exist होगी, if, क्या होगी, कि lhs और rhs क्या होगे, equal, और यहां से देखिएगा, कि then, इसके ही, यहां से क्या हैगा, n plus का m होगा, जो equal होगा, n plus के m के, और, अब देखिएगा, कि यह क्या equal है, 1, 1, के, तो यहां से क्या लिख सकते हैं, कि यह दब भी equal होगी, अब इसका मतलब, f of x, exist, किन, किन integers के लिए, 4 all integers के लिए, क्योंकि, कोई भी integers, ले लो, m और m का, उनका sum करा दीजे, यहां पे, वो सारे क्या होने वाले, equally आने वाले है, इसलिए, तो यह क्या होगा, कि then, यहां से देखिएगा, कि then, कि limit, f of x exist होंगे, किसके लिए, for all n और m belonging to integer के लिए, जो पहले वाला जो case था, उसमें हम क्या कर रहे थे, कि क्या लिखे थे, कि यह कब exist करेगा, जब n और m क्या होंगे, equal होंगे, ठीक है, और lhs और rhs को तो वैसे भी equally होना पड़ेगा, इस वाली condition से हमें यह पता चला, कि f और यह exist होंगे, कि इसकी limit कब exist करेगी, जब जिस condition में यह 1 आ गया और 2 आ गया, तो does not equal, not equal का मतलब, कि अपने पास limit exist नहीं कर रहे है, और इसमें देखिएगा, कि जब भी आ यहां से integers आ गया, और हमने answer लिगा है कि, the limit f of a is exist for n और m belonging to integers, यहनिकी सारे integers के लिए, for all integers, तो thank you so much watching this video, like and subscribe for more videos.